पिच्छ रुपे की सो पतंग जी यह साड़े चार्स रुपे का बढ़ेगा मेरे पास अब भी खेच के नहीं तोड़ सकते हैं और यह क्या क्या को लेटी दिखाने वाला है माज़ा देखिए आप यह एक सेकंड के अंदर एक सेकंड का देशना फरकत चोड़ारी है यह क्या ह क्या है अज हम आए है हैं फिर से हांडीपूरा का इट मार्केट में और आज हम आपको कुछ का कुछ आठ को ऊक्षए कुछ पत्व का टिखाने वाले मकर सक्रांदी को बस एक महिना रह गया एक महिना भी पूरा नहीं और तो मैं इस आपको कुछ और बी कलेक्शन और और वाइट रेंज दिखाए जाये कुछ तो आपको विजट करना पड़ेगा यह देख लिए बाइट मेरी सबसे कम रेट नासिर काइट सेंटर की रेट बिल्कुल वाजिव रेट होती है जैसा कि आप देखने चाहेंगे यहां देखेंगे अलग रामकुर की पताइगे हैं अलग रख रख रहे हैं यह यह देखेंगे यह मुरादाबात की पताइगे होती है हर्या अलग दैखने पookie गए अलग आ कि आई मेठक आट की मेरे आभ साब्स ओ रखाल आउडे साइट लगति और देक्षा को आने के लिए इसको अपन्ही पांडे के मजस और आइए बाता है बिल्कुल मिलता है मिलता जैसे आप देखेंगे जितनी भी को लेट है बेर पास में लगी है ना जितनी पीको लिडिया आ इसतों वालग को लेट यहां जाहां से भी मोथा रहूंगा व मेरा नाम मतलब अच्छा जमावाइस मार्केट के अंदर नासीर काईट सेंटर बड़ी दुकान के नाम से मशूर है दुकान स्क्रीन पाप नंबर देख रहोंगे आप मेरे को तो किसी भी शेहर से कॉल करकरे वॉट्स अपश मघा सकते हैं थाइसो तीन सो पधान के प्दान के प्लस मांजाद कम सब्सक्राइब होता है यह सेटप कागज का लगा यज़ लगधी के मैंज़ये लगवें यह सब मैदानी माझें नो तार मांज़ये माझे है एस्टील का माँजा है बहुत क्वाली का माँजा है यह नासिर काइट सेंडर के खुकी फरेम की ब्रांडेट चरकिया है अच्छा आप देखर हो नासिर का नाम वगेरा सब लिखावा है यह बारा दील की चंक्री होगी है जी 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 अब जैसे कि मैं आपको दिखाऊंगा ज तो भी तीस रुपे की एक चर्की देने के लिए तरह रहे हैं लाकिन होलसेल का रेट है यह सब होलसेल करें अंदर रचाने वाले किस पतंग से चालू करने वाले आज देखिए मैं पहले तो एक बार आपको प्रॉपर एड्रेस समझा दू नासिर काइट सेंटर हांडीपुर पदांग मार्केट में जो दुकान पढ़ती हो कैसे बढ़ती है यह चीतेवानों का एक महला पढ़ता है रामकर बजार के पास नासिर काइट सेंटर जो दुकान पढ़ता है जब आप यहां तो भी आपको आसानी हो जाए आने में और ऑनलाइन मागाना चाहे तो ऑनलाइन दुकान के बाहर बंद शाटर पर भी लिखावा मिलेगा और खुले दुकानों के बैनर पर भी लिखा लिखावा मिलेगा आप जल्दी अगर आ जाए तो बंद शाटर के बार भी मेरा कांटक नमबर लिखावा है तो आप जैपुरों में जावाए नासिर काइट सेंडर प 10,000 रुपे के अंदर हम जो माल देते हैं उसमें क्या होता है उसे सामने अले को भाड़ा भी नहीं दुखता 300-400 जाने का लगता है तो 10,000 रुपे से हमारा ओडर इस्टार है यहां से जो भी माल लेके जाएगा डबल की जुम्मेदारी नासिर काइट सेंटर के होगी डबल होना यानि एक लाग का माल लिया तो दो लाग हो जाएगा पचास एर का माल लिया तो एक लाग हो जाएगा इसकी जुम्मेदारी और गारेंटी हम लेंगे सच्चा वेपारी इ सब्सक्राइब कर देश में से माल मगा सकते हैं पचास पेसे से मेरी पड़ाइब पचास पेसे की पचास रुपे सो अब आगे देखेंगे आप यह मेरे पास से बढ़ेगी पिचासी पेसे की पिचासी रुपे की सो पढ़ेगी यह जो रेट आप देख रहे हैं यह मेरे से जनवरी के बाद फरवरी मार्च अपरेल माई जून जुलाई अगस्त पूरे बारा महीने जो मतलब जनवरी के बात की जो रेट होती है यह वोरे जनवरी से पहले का ओड़ा 10 पेसे 20 पेसे पढ़े बढ़ जाते हैं और जनवरी में भी आप लेने चाहेंगे तो ज्यादा नहीं आएगा बाकि यह पिच्चासी पेसे की पढ़ेगी है पिच्चासी रुपे की सो इससे बहला साइस जैसे का आप देखेंगे एक सो तीस रुपे गा एक रुपे तीस पे जैसे की डेगए चाहद रुपे का बढ़ेगा विकता है एक पाइप कर्सक्राइशा पांच जा रुपे की मिक्ति है भी यह सब्सक्राइब कश्रुमर की डिस्टर्ब ना हो एक एक रूप एस्टी पेसे की बदल उससे भी साइज पढ़ती है इसे बढ़ा साइज इस पर बड़े निट इसे के सीखावा तीला जो आप देख रहा है भी और बैस्ट को लेटी आ चुगा है यह विक साही जा चुगा है यह हमारे यह से 210 रुपे की बढ़े की और यह बीपांच रुपे की बिखती है यह विक साही चुगा है डबल से जादा मारजान लेए ना कितने लगे हैं कागच में इदर दिखें आदा दिखा चुका आदा कितना लगावाया यह बिल्कुल जैसा कि आप गजरा पदंग देखेंगे तो मेरे पास से 270 रुपे के पढ़ने वाली गजरा पदंग दो रुपे 70 रुपे से यह यानि 270 रुपे की सो पांच की विक्ती पढ़ने वालाँ शहाज अब यह यह गजरा पदंग होती है रुपे संतर पेसे के गज्रा पतंग होती एक देखेंगे आप साले तीन सो रुपे की सों ये साले तीन रुपे की बनना प्रवाद्थ होती है डज पेडंग पर बलब के अगे तंगने के बाद में ये पढ़ार मारती हो इस प्लें पतंग अपने कट लगा दी हो यह अए ऐसे तो फिर नाम खडा़ जाएगा अच्छा लग रहा अगर जैसा कि आप देख रहे है यह 420 रूपे की ब्ड़ तो पिकती है और प्लस ओर इसे कहें पर चौただशना जाथा पल गठाट्ण है यहां दीनि और Tara za कि उनने चुष्या-टाइज को अतिसे कि आपलकर लुपे कांट लेगता है यहां हमारे हैं से लोली चार रूपर बीस सा कि और उसको ठर्ट्रि एक यह साले पांसो रुपे का सव पढदा है जो के आप देख रहे हैं दस रुपे का साइज बोगने वाला बिक साई जा चुके इसे के दें बड़ा पत्ता जो कि आप देख रहें यह साड़े चेर रूबे की पढ़िए और आगी लागी किश्टों में इसको फंदर रूबे की बेज़ देता है एक लंबू पदंग केते हैं इसका साजिदा ब्याइली सिंच लिखावाई लंबू बदंग जी ब्याइली स होता है यह डिजाइनर पदंग होती है इसमें एक से हाडगर याइन आता है आखकर याइन आता है चांद बनावा आता है यह भी कश्टूमर हमारे हैं से लिए बीस पच्छी सुरू बेज देता है एक यूनिक पदंग होती है जो कि आप देखना है बहतरी इन को लेटी की इवेंड वगेरा में काम में आती है जो आगे लिए के बीस रूपे की बेज देता है एक दस रूपे की पदंग जो पढ़ती है जो कि एस रूपे लिखावाए एक अजार आरे सो काइट बियालिस इंच जो कि आप देखना है यह लंबू पता हो दिए बड़ा साहज की जो इस अंदर मैटलिक पदंग हो दिया फायर मरती पदंग फायर वाली पदंग होती है तीला बढ़िया लगा वाता है फैंसी तीला लगावाता है कुछ लैडिसों को भी जैसे गल्स बगेरा अब जो उडाया करती है वह इसी यूनिक और खुबसूरत पदेंग उड़ाया कर जाती है यह जो पतंग आप देखिए भूभा बहुत बड़ा साइज की ऑमरे हैं यह सी ने की जाती है जाती है यह शोलह सो पर वाली सबसे बड़ा साही जा चुगा है जो कि हमारे यह से बढ़ेंगे आले के बाद में कश्टुमर में इसको वेज देता है तीस यह जिस तो कि इसमें डिजाइन ऐसे एक सब्सक्राइब नियुक्त बढ़न जब दिसके होती हैं जैसा आप देखेंगे इंसान के बराबर की जो पढ़ने होती है जोके बहुत एक पढ़ाओ तो आसपास के महले और पड़ोसी देखने आ जाते हैं जो कि वह पढ़ने हैं जो चाली होता है जैसा कि आप देखेंगे आपन कागज मा जाते हैं इस यह मान के जलो पाला लग चुका है पनी की बदंग और रेट गई है सर अभी कितनी गई ती उसकी लास्ट चालीस रुपे जी वह चालीस रुपे की है एक अचा इससे पहले यह सोला रुपे की पढ़े की पढ़ इसके बाद में 2.70 फेसे की मिलें पांच रुपे विक्री की यह तो तो यह नहीं बिजनेस करने वाला भी एक बार बिजनस करने बाइए का तो जिन्दगी पर का बिजनिस करता है चोड़ता नहीं है तो कि इसके लगना मुनाफा इमान पर इसे काम करना डबल का मुनाफ़ तो मेरे यहां पर भीडबाल का काम रहता है मेरे यहां पर एक घंटे में फॉन नियुटा पाया तो दूसर एक घंटे बाद फॉन उसका रिसीव कर लूगा बंदेगा आप यह ना सोचे का फॉन नहीं उठा रहे हैं भीया बीजी रहते हैं लोग बीड़ ज्यादा रहती इम यहां पर देख रहे हैं यह मेरे साथ पढ़ने वाली आपकी 380 रूपे की सो अखल दार तीन स्वासी एक चार्ट सो रूपे के अंदर जो देखेंगे आप एक नंबर कॉलिटी का माल देख रहे हैं आप 400 रूपे का सो पढ़ने वाला ही यह बाद्रीन को लिए 400 रूपे की बनती है यह अपने देश का सबसे बड़ा मार्कीट है यहां पर दो लाग बनाग रोज बनती है पिलास मेरी खुद की 20-30,000 बनती है जो के मेरी खुद की फैक्ट्री है जहां आज सी रिकाइट की 20-30,000 बनती है जैसा कि आप देखेंगे अब यह बरेली की बढ़ने होती ह यह हमारे हैं से पड़ेगी शारहे चाड़े सो रूप नि फार्म पर है मतरा सारे चाटार शूर्पीर मातरा चार्चार्रों इन देखें पतंगे इन धो भरपूर है मैं बोली के इस डिजाइन इतने सारे हैं और देखता है रहा है कितने डिजाइन नहीं देखो यह 360 इस पे संवाजो गिसाई होती है सबसे महें के नहीं इसे इस पढ़िए इस पर अच्छा जितना महें का नहीं से इस अच्छा जितना महें नहीं चपके गाए जैसा कि आप देख रहा है यह साले 400 रूपर के बदने वाली पतांगे देखेंगे खुब सूर्ती रिखें हमारे हैं से पर अंदर क्या बांता अंदर आख एक साले 500 रूपर के लिचसे रहीं की वादने वाली हमारें से इसे माखे रार्वारो्स एक तर समद्व स्कून कॉल्याशियाइक बात बताओ अडिलीवरी set गल्लिवर होती है एक फुरे देशम अलाइन वाट इस होती है जैसा कि आप देखेंगे घुटेवी पतंग आती है साले 600 रुपे की सो यह भी बनेली की पतंग होती है, बहुत बहुत बेहतरीन पतंग होती है, मौमला की पतंग होती है, साले 600 रुपे की सो बढ़ती है, एक मुचधार पतंग आ जाती है, वाफिस साले 5 रुपे से साले 500 र साइज पांसों की पड़ती यह पांच की पड़ती है एक शेस्सुर्पे सो में सौफटी का जाता है चुछांती जी से आइस करें स्क्राइब करें और शेलों की बेज देता है और यह लियाने के अधर कुछ्टूमार 15 रूपब्स देता है एक शेलों कि प्रमारे यह जो बढ प्रेमियम पतंगे चालोने वाली से इसा कह सकता हूं मैं बिलकुL होने वाली हैुआ हैbin IKUD kalo his quality भृगνε वाली है यह पार लगता जा रहा है देखि देखिए पढ़िका कितनी वालएटी बहुत को लेटी दिखिने हैं अप बहुत बढ़ आप अब देखिंगा बरेली की 606 रूपे की पता आप देखिए एक से बढ़के कारिकर आता यह अरहा है जितना उच्छा कारिकर आएगा उतने प्रेटे बरती बरी की नहां जि कि पर मुरादावाद की बहुत उच्छे दर जो है अब जो देखना चाहिए देखेंगे आप मेरे पास ये지 मुरादाबाद की भटते वाली पतंगर देखेंगे वह फीमेले ये मेले सबसे बड़ा सबसे बड़ा सबसे बड़ा साइज होता है यह वी साथ रुपे की बड़ेगी इसका 34.5 इंच यहांने साथ 34.5 इंच यह मेंदानी पतन होती है यह हमारे यह लिए निवर कस्टूमर बीस रुपे की बेज देता है ठीक है अगली पतंक सर एक साले साथ रुपे की बने वाली यह यह बहुत है जिए यह फरकाबात की बदनें पहाड बन जागा थोड़े देर में अभी तक मैंने आपको साड़े साथ तक दिखाया साथ रुपे सो यह एक हजार रुपे सो पतंग यहां से ले आने के बाद में कस्टुमर्स को 22 रुपे की पतंग पचीस रुपे ना बैस देता है ठीक है यह अगली के इशारे पे नाश् को मिलेगा और खाई नहीं मिलेगा मूचदार पतंग का बड़ा साइज यह मेरे पास से पढ़े कि आपको साड़े बारा सो रुपे सो साड़े रुपे की एक जो के 400 रुपे की पतंग भिकती है क्या बात है अभी तक आपनी और कागेज का देखा कितना अडहर लग चुग परसंट के लिए मुझे दुबार आना पड़ेगा क्योंकि क्लेक्शन बहुत सारा है बहुत सारा क्लेक्शन देखे विए नासिर का इट्सेंटर पर जो मांजा मिलता है जो बड़ी दुकान के नाम से मश्यूर है इशो बाइंडी पुरा पतंग मार्किर में यह 30 रुपे स निराशना हो 300 रुपे से में इस टार की के साथ बिल्कूल यह पूरा इसे के से देंगे आप कि तरह बहुत सकते हैं हाजी इसके बाद में जो आप देख रहा है यह तीन दील का मांजा होता है यह मेरे पास से पढ़ने वाला मांजा आपको श्रीफ फ़ेगा एक रुपे का बढ़ी एक को लेटी का जो तीनल का मांगे होता है कि बहुत बैस्ट का जाता है यह मेरे पास से पढ़ने वाला है 300 रुपे का चरका होता है पांडा होता है यह दो त्थि प्रेंग इस्ट को लाइघ को लाएक लाइक मांजे होते हैं ऐसी आप जगेंगे चार सो चालीस रुपे का पढ़ने वाला भी चार सो चालीस रुपे लिखावा है छे रिल लेकिन नासीर काइट सेंटर जूट बोलके कभी काम नहीं करता है आप मेरे से लेंगे तो इसमें तीनी हजार गज मांजा होता है तीनी तरह मांजा है तो यह देखेंगे आप यह यह विर्वाथ बढ़ी क्याना होता है यह उससा लगने ऐसे तार देख रहे हैं आप अब बहूत उचे दर्जे के मांगे इता सबसे पांधा होता है बहुत उचा है वली शेर का आप देख रहे हैं बहुत उचा पांधा होता है यह बहुत उच्छा पांडा होटा है इसको आपको इसा लगे यह तार पकड़ लिया पन्य देखें तो है यह वबाइब नंगा झाले साथ सो रुपे की बैतरीन कॉली इक होते हैं यह सारे सारि साथ सो रुपे का चर्का अब अब इसी आ जाते हैं मैं छे दिल का मांचा पूरे यह 500 रुपर यह चारइन बड़ेगा इपर यह से में 400 रुपर यह आप देखने हैं 400 रुपे यह 400 यह चार्सों का यह 500 रुपे पान्सों का यह देखेंगे आप 500 रुपर फर्मूद बेग एक फयाज बेग नबर क्वालेटी का में जा होता है यह फटान सो दस रुपे का चलिका चेएल का चौबीस करद देखेंगे आपको 600 रुपे मिलेगा यहां से पढ़ने वाला है यहां से बढ़ने वाला है यहां से लिए आने के बाद किस्टूमर इसको बेज देता है बहुत उची चीज है बहुत उची चल रही है यह हमारी यह सी एक हजार रुपर का चल्का बढ़ेगा बहुत बढ़ेगा पहत्रीं नमबर को लेटी का मांजा है यह मांजा एक पतंग नहीं यह मांजा अगर आपका टेरीज बढ़ा है और नीचे से अगर खेच मारते वह आप चलना तो सीधे साथ से साथ काट सकता है और परोसी भी तालीव जागा क्या मतलब बहत्रीन पेच लड़ाया है सची मात है कि सरी इसका भी एक डेमो दिखाने वाला हुए आपके सुमाजेगा एक हजार वाले चर्की गया डेमो दिखाने वाला हुए जैसा कि आप देखेंगे यह मेरे पास में यह व होलसेल में होते हैं यह वीडियो रीटों में दिखाए जा रही हैं अगर कोई विजिट करता है यहां पर आकाल लेता है तो जो भी मालस अम्मान की rate भढ़ेगी पुझाल रूपर चर्की पर रैट बढ़ेगी इसके रही हैव बहुत क्याच सो रुपर के एस सेयरे कोई तो हम चोदा दिन डिट्यल करते हैं बाइक होलसेल बारा महीने करते हैं जैसा कि मैं आपको एक अजार उपर वाले मांजे का डेमो दिखाने वाला हूं जैसे आप आप यह देखें यह मांजा देखिए यह मांजा आप देख रहे हैं जी बेकलाइट की चर्कीर के नाम से मश् आप देखें और इससे यह तो के यहां तक हाथ हैं तोर सकते हैं जैस्केश को यह कितना भी कहच के निप्या हुआ दिखा ये क्या क्या इस आप का ने फरकत्त यह तोरा दिया नियुक्त बिखा यह दिखा एक एक सेकुंड गंदर इस वाह दोड़ने इससके फरकत पता हुप जो रही कितनी मजबूत रश्ति को आप देख रहे हैं तो आप डिया ऐसा ही जैसे कि आप यह देख रहा है ये इस नास रखाइट सेंटर पर माज़ा के वह आप देख रहा है एक सेगेंड के अंदर पूरा इस रस्तिका क्या हाल कर दिया इसने जी क्या हल यह रस्तिका कड़ चुका है यह नासर काहिट सेंटर भाई यह क्या आप यह बहुत ब्लड़ने के लिए तयार है अभी यह लड़ सकता है दार देखिया भी इसका मेरे अग अगर अपना टेरिव बलाए और अब नीचे से खेंच मारते ही वा रहा है और खेंच मारते ही आते हैं एक साथ जो दस पदम को काटने वाला मां जाता हूँ नासिर कैट सेंटर में मिलता है और दो बर काटके दिखाया आप यह देख लो रस्तिक क्या आलत की है सर ने सर ने बड़ी बड़ी रस्ति से निकाली आपने ना यह काटो मानने वाली इंसान पुवे में लटक जाए इसको पकड़ागे तो नहीं टूटे ऐसी रस्तिया होती है यह बहुत मजबूर मैं भी काटके दिखा सकता हूं कि देखिए पकड़ी है आप पकड़ो लेओ लगाओ एक पकड़ने आप यह बहुत आप देखना है यह यह केचो एक है कि यह कि देखो बाइटी देखिए और मांजा रेट अपने एक अजर रोपे एक चर्का चेह रिल गाए बारा रेल बे आती है आतीए आपको चोई सो पचासवार यह बाद है बाद देख लो इसको इसको बार आपको हांडी पुरा पतंग मार्किन में जैसे आप एंटर होंगे तो आठ दुकान आगे आएंगे आट से दस दुकान बड़ी सारी शॉप पर नंबर जो के स्क्रीन पर आप देख रहा है यह नंबर लिखावा मिलेगा आप यहां आई यह एक से आप खाली चक्री दिखाऊंगा चर्की सर अब क्या दिखाने वाले अपन देखिए स्टार्डिंग ओडर होता है 42 रुपे की दर्जन पढ़ेगी मिरपास में जो के पांच रुपे की गाउं में बिखती है चर्किया इसके बाद में पर चर्की पढ़ना वाली असी रुपे क का पीस मेरे यहांसे पढ़ेगा और 200 रुपे का भिकता है और 30 रुपे कर बिखता है ती जो चर्की देखर हाय यह मेरेcilOk यह घर्रोपे को बढ़ेगी कि विच्चूमर कीजिता इस रूपए के पड़ेगी में एक यह जा जाती है तृट्रोपे इसमें 301 रगेचमान जाती है कि यह जाती है प्लीकुल आजाते हैं शूप यह विखेगी 25 रूपे यह जो आप देखना है यह वाली चर्की यह पढ़ेगी मेरे यह से 19 रूपे की बढ़ेगी और आगे जाके किस्टुमर इसको भी 40 रूप की बेज देता है यह जो देखेंगा मेरे यह से पढ़ने वाली है उल्ली 50 रूपे की जली यह शीशा होता ही जिससे के आप शकल भी देख सकते हैं उपर खड़े होगे अच्छा होता ही यह पचास रूपे की मेरे से बढ़ेगी यह बड़ी चक्री होती है इसको देखके इसा लगता है छे गट्टे में फूल हो जाती है एक रील में एक यह 45 रूपे की चर्की बढ़ेगी आर पार ज अच्छे कॉलेटी चमक वाल आमाल ठीक है ऐसी ही आप यह चर्की बढ़ेगी तीस रूपे की इसी में शस्टी आपने बाद मिलेगा तीस वाला बाल चामक वाला मल ठीक है एक यह पार ओरिजिनल चर्की हो दिए हैं और इस ने हो चर्की आप यह तो जाएकी सार तूट जा तोट नहीं सकते हैं तो बहुत मजबूँ चर्की होती है जैसे आप देखना है यह अरीजनल फाइवर की चक्री होती है जो आप डिर आप नहीं तूटेंगी जब नहीं तूटेंगी ज़िसे भरने के बाद बरने के बाद में गर्रोपी जड़ी जिनके 12 रिल की चर्की और न रेभीi से को लेजा सकते हैं मेरी शप पर अब देखेंगे उनीक छक्री आगसाशे जो भी होती है इस से कांकश की जिससे कांचा लगवा चक्राक यह बहुतए योनीक होता है यह मेरे हाँ से बढ़ता है पूरा बहुत बड़ी होता है कुछ सुरत होता है एक नंबर की होती है साले 800 मेरे यहां से पढ़ेगा इसके अंदर 18 रील की होती है जो कि आप देखना है पीतल की इसी में दो ले जाएंगे पीडियों की पीडियों चलिएंगी लेकिन यह चर्की खराब नहीं होगी यह पीटल की तरगी होती जैसा कि आपने देखा भी चक्रिय कितनी सारी में ने दिखाई और भी वराइटी होती है आप वाटसब नंबर लेके मेरा और वहां पर आप पूरा कोडे मगवा सकते हैं वाटसप नंबर पर बहुत बड़िया जिस शहर में जो माल बिकता है वो नासीर कैट सेंटर पर मिलता है एक एक ब्रांडड इड को लेटी की पता है और ब्रांड इड को लेटी की खाली चंगरियां जैसा कि मैंने आपको बढ़ताया भी एक से क्वालेटि की कुझ तरुकेन, बढ़ना, मिलता है यह हाथ ही कि तांग बनने वाली रलता को आप मंजया मिलता है आप लिए प्रिखाएंगे सब्सक्राइब करेंगे जो कि आप लोगों के लिए 14 दिन तक हम रिटेल करेंगे बागी बारा महीं मेरा जो काम है वह होलसेल काम है थोड़ी सी रेटों का फरक आता है लेकिन कॉलेटी हमारे यहां पर लेके जाओगे रेट का ना देखें आप पेश्ट पेश्ट पर पदंग बढ़ते हैं या पचास उरुपे-शो रुपे मांजे पर बढ़ते हैं लेकिन चीज यह देखें के ब्रांडेट चीज मिली और कॉलेटी वाली चीज मिली है ठीक है तो गाई आज हमने दिखाया बहुत सारा कलेक्षण काइट में नासर चाहना पड़ेगा तो इस तरह की पतंगे आपको मिलने वाली है यह देख लिए तो लोकेशन बहुत ईजी-पीजी है पतंगे आप देख सकते हो पतंगे आपको भरपूर मिलने वाली है कलर डिजाइन आपको सब कुछ मिलने वाले हैं एक चछत के नीचे शर ने बताया ध करीब पड़ता है वहाँ पर रामगज बजार के पड़ता है वहाँ पर रामगज बजार के पड़ता है वहाँ पर रामगज बजार में आप आएं तो वहाँ पर मुझे कोल कर लें तो मैं प्रॉपर एड़े समझा दूँगा फिर पिला साब पतंग मार्केर में जैसे घुसेंगे तो बड़ी दुकान के नाम से मश्यूर करे जाती है नासीर काइट सेंटर यहाँ पर जो नंबर स्क्रीन पर चल रहा है वह आपको दुगान पर लिखेवे मिलेंगे अच्छा गशा साब यह सवाल*** जैसे अभी जो जैपूर में आ रहाए है जैपूर से हैं वह विजिट कर सकते हैं एसके उन्हीं के लिए होल्सेल में अगर मेरे से 10 पुरे देश के आखरी कोना जैसे केला वहां भी मेरा माल गया है तमील नाडू केला बैंगलोर हिदराबाद और यह महराष्ट्रा साइड मालाट कराट पूने और अमरावती बारमती फल्टन सतारा यह सब शेहर अपने हाथ में नासिर कैट सेंटर के जहां देते हैं यहां का हर बैपारी मुझे जानता है नासिर कैट सेंटर बैपारी को ने तो गाइस देखो साही के सब्सक्राइब करने का सोच रही है तो देखो बिजनस सब्सक्राइब पूरा एक बिजनीस चालू करो करो जो मेरे से दस यार चालू करता है वह 10 लाग पर पूच जाता है देख लो बाई में कलेक्शन यहां पर भरपूर है विजिट करिए और रीटेल में जिसको चाहिए जो लोग एक पीस लेना चाहते हैं जैसे मंजा चाहिए किसी को कुछ पतंगे चाहिए तो एक थारी से लेकर 14 तारीक तक जो सक्राइब का टाइम है आप आसकते हैं 14 दिन आसकते हैं रीट कर दीजें अच्छा आप इनका चैनल लाइक करें सब्सक्राइब करें वजह क्या है इनके वजह से आप लोगों सस्तामाल मिलने मैं देखने को मिलता मिलने को मिलता है पूरे देश के किसी भी कोने में आपको किराया लगाने के जरुवत नहीं है आप वहीं से बेटे- आते हैं हमारे पास तो इनके जड़ी होते हैं तो इनका चेनल लाइक करें सब्सक्राइब करें ठीक है ठीक है अब आए कर दो